श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, फाल्गुन मास में शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन मनाई जाने वाली आमलकी एकादशी किसी पर्व से कम नहीं है। होली से पहले पड़ने वाली यह एकादशी इस बार 14 मार्च को मनाई जाएगी और इसे आमलकी एकादशी और रंग भरी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन गुलाल के साथ अथाह प्रेम बरसता है और रंग भरी एकादशी बहुत ही खास होती है। आमलकी को रंग भरी एकादशी के नाम से इसीलिए जाना जाता है क्योंकि यह होली के पहले पड़ने वाली एकादशी होती है। इसके अलावा यह एकादशी बहुत ही खास मानी जाती है क्योंकि ये भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान भोलेनाथ की सबसे प्रिय एकादशी है। इसके अलावा आंवले वाली यानी आमलकी एकादशी महादेव और माता पार्वती से जुड़ी एक कहानी भी है जो हम आपको अगले वीडियो में सुनाएंगे। हो सकता है इस वीडियो में भी हम उसकी कुछ वर्णन कर दें, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आइए विस्तार से जानते हैं रंग भरी एकादशी के बारे में। कहा जाता है कि माता गौरी के विवाह के बाद भोलेनाथ जब पहली बार अपनी प्रिय नगरी में काशी में गए थे तो उसी दिन माँ पार्वती ने आगमन में यहाँ पर रंग भरी एकादशी का त्यौहार मनाया था। कहा जाता है कि उस दिन माँ पार्वती ने स्वागत में पूरे नगर में विविध रंगों से सजाया था और होली खेली थी। परंपरा से आज भी यही चलाई आ रही है कि वहाँ पर काशी में रंग भरी एकादशी बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है और कहा जाता है कि भोलेनाथ को अगर प्रसन्न करना है तो इस दिन भोलेनाथ खुशी खुशी आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण कर देते हैं और अति शीघ्र ही पूर्ण करते हैं। इस दिन भगवान भोलेनाथ को आप एक चीज़ समर्पित करते हैं जिसे कहा जाता है आंवला। आंवला भगवान विष्णु का भी प्रिय होता है और भगवान भोलेनाथ का भी प्रिय होता है। यदि आमलकी एकादशी के दिन आप भगवान भोलेनाथ को उनके जल वाले लोटे में एक आंवले का फल डाल करके जल समर्पित करते हैं और आंवले की बनी हुई मिठाइयाँ, पकवान, मुरब्बा जो भी आप भगवान भोलेनाथ को समर्पित करते हैं, उससे भगवान भोलेनाथ आपकी मनवांछित इच्छा तो पूरी करते ही हैं, जीवन भर आपको सुख, शांति और समृद्धि को प्रदान करते हैं। यदि आप माता गौरी और भगवान भोलेनाथ साथ ही माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु को प्रसाद तौर पर आंवले का फल अर्पित करते हैं तो आपकी सर्व मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। आंवले के वृक्ष की इस दिन विधिवत पूजन भी किया जाता है। आंवले के वृक्ष को पापों को हरने वाला वृक्ष बताया गया है। आंवले के वृक्ष में मूल में भगवान विष्णु, ब्रह्मा और भगवान भोलेनाथ विराजते हैं। शाखाओं में मुनि, टहनियों में देवता, पत्तियों में वसु और फलों में सभी प्रजापति निवास करते हैं। इसीलिए जो भी इस आंवले के वृक्ष की विधिवत पूजा करता है उन्हें भगवान विष्णु के विशेष कृपा प्राप्त होती है। साथ ही भोलेनाथ आप पर प्रसन्न होते हैं। आप इस दिन विधिवत आंवले की वृक्ष की भी भगवान विष्णु भोलेनाथ के नाम से पूजा जरूर अर्पित करें और इस दिन भोलेनाथ को आप एक लोटे जल में एक आंवला या आंवले का रस मिलाकर जरूर समर्पित करें। आपकी सर्व मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आमलकी एकादशी के दिन लक्ष्मी प्राप्ति के लिए आप माता लक्ष्मी के समीप एक आंवले को जरूर रखें। बाद में उस आंवले के टुकड़े करके घर में सभी सदस्यों को प्रसाद रूप में वितरित करें। ऐसा करने से आपके घर में कभी धन धान्य की कोई कमी नहीं होगी। घर में सदा ही सुख संपत्ति और प्रसन्नता का वास रहेगा। आमलकी एकादशी के और भी कई उपाय हमने डाल रखे हैं, उन उपायों को जरूर देखिएगा। एक ही वीडियो में हम सारी जानकारी दे नहीं सकते क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए हमने अलग-अलग उपाय अलग-अलग डिटेल में बता रखे हैं। अलग-अलग वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।